हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे। Myself Kritika Sharma and welcome to our channel. Students, हमने की है स्टार्ट साइकोलॉजी। साइकोलॉजी में हमने कर लिए हैं दो लेक्चर। मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर आपको स्टडी करना है तो आपको मैं हर चीज़ डिटेल में यहाँ पे करवाऊंगी। तो ये series CTET, TGT and HP-TET जो भी स्टूडेंट्स हैं उन सब के लिए बेनिफिट होने वाले हैं, क्योंकि साइकोलॉजी के जो कंसेप्ट हैं वो सेम रहते हैं, बस कुछ कंसेप्ट जो होते हैं डिफरेंट हो जाते हैं, अलग जो अब अलग-अलग जगह का साइकोलॉजी टेस्ट होता है, बट बेसिक चीज़ें सेम ही रहती हैं, यही सिलेबस रहता है। कुछ चीज़ें जो जैसे कि CTET में अलग हैं, TGT में अलग आती हैं, वो हम डिटेल में अलग से डिस्कस कर लेंगे। फिलहाल हम यहाँ पे एक बेसिक पैटर्न अभी डिस्कस करने वाले हैं। देखिए स्टूडेंट्स, मैं गारंटी के साथ बोल सकती हूँ जो ये सीरीज देख लेगा उसके मतलब ये तो है 25, 26 से अबव ही मार्क्स रहेंगे, बट एक शर्त है, आपको ये चीज़ें बहुत अच्छे से समझनी पड़ेगी जैसे कि मैं समझा रही हूँ। अगर आपको जैसे कि टैट की तैयारी, TGT की तैयारी करनी है तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। इस पे आपको लाइव क्लासेस, आपको, अ, जैसे कि आपको मॉक टेस्ट, नोट्स, हर चीज़ प्रोवाइड होगी। अदरवाइज़ हम इस चैनल पे करवा ही रहे हैं आपको साइकोलॉजी एंड आपको जैसे कि हम न्यू स्टार्ट करने वाले हैं, यहाँ पे हम जो भी आपके के-, बायो के जो कंसेप्ट हैं वो भी यहाँ पे करेंगे एंड केमिस्ट्री भी यहाँ पे करेंगे। बट आपको लाइव क्लासेस चाहिए और आपको श्योरिटी चाहिए कि आपका क्लियर ही होगा तो इस नंबर पे कांटेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे जब इंट्रैक्शन होती है तो आप और बेहतर कर पाते हो। सो मैं चाहती हूँ कि फर्स्ट अटैम्प्ट में ही आपकी चीज़ें क्लियर हो जाएँ। सो इस नंबर पे कांटेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे आपको हर चीज़ मिलेगी। तो चलिए, दो क्लासेस ऑलरेडी हमने कर ली हैं। जो नेक्स्ट लेक्चर आता है इसका, वो आता है principle of the development of a children. मतलब बच्चे में डेवलपमेंट हो रही है, उसके प्रिंसिपल्स क्या हैं, कैसे डेवलपमेंट होती है। देखोगे आप ऑब्जर्व करोगे, जैसे कि स्टूडेंट्स हैं, जैसे कि बच्चा पैदा होता है उसमें धीरे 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 डेवलपमेंट होती है, तो वो कैसे होती है, उसमें प्रिंसिपल क्या फॉलो होते हैं वो देखिए। इससे जो कुछ टॉपिक हैं इसके, वो उससे क्वेश्चन आता है। बाकी जो पैरालॉजी जो सेक्शन होता है उसमें इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं घुमा फिरा के। सो अच्छे से समझिएगा, कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है पर बहुत ईजी है। देखिए फर्स्ट, सबसे पहले तो हम नज़र डालेंगे कि कौन-कौन से प्रिंसिपल हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे principle of a continuity pattern, principle of a processing from general to specific, principle of a individual difference, principle of a uniform pattern, principle of a direction. फिर आता है आपका principle of a integration, principle of a interrelated, principle of a joint product of heredity and environment, principle of a total development, principle of a maturation and learning. फिर आता है principle of a significance of early development. तो ये जो प्रिंसिपल है इनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं।
देखिए, आपको डेवलपमेंट तो पता ही है, डेवलपमेंट क्या है। डेवलपमेंट एक प्रोसेस है, very wide, complex and continuous है। दस some principle need to follow understand. देखो डेवलपमेंट, ग्रोथ, मैचुरेशन हमने ऑलरेडी किया हुआ है क्लास में, और यहाँ पे जो प्रिंसिपल फॉलो होते हैं वो हम डिस्कस करते हैं। So your first principle, principle of a continuity, मतलब जो, जो आपकी डेवलपमेंट है वो कंटिन्यू होती है। देखो आज आप चीज़ें सीख रहे हो, कल आप कुछ और सीखोगे, परसों आप कुछ और सीखोगे, तो कुछ ना कुछ सीखते रहोगे। जैसे कि घर में भी बैठे हो और फ़ोन ही चला रहे हो तो फ़ोन में भी कुछ ना कुछ सीखोगे, अगर आपका लर्निंग एटीट्यूड है। अदरवाइज कुछ गलत ही सीखोगे, कुछ तो सीखोगे ही ना। तो ये कंटिन्यू चलता रहता है। Development follow a continue it does, मतलब जब से बच्चा पैदा होता है और जब तक मरता नहीं है तब तक सीखता रहता है, चाहे वो अच्छी बातें हों चाहे गंदी बातें हों। और जो अलग-अलग पर्सन होते हैं अलग-अलग तरीके से सीखते हैं। ज़रूरी नहीं है कि एक पर्सन इतना सीख रहा है तो दूसरा भी उतना सीखेगा, ऐसा नहीं होता। सो, जो individual start his life from a tiny cell development, मतलब आपको पता है ना, जो स्टार्ट होता है एक सेल से डेवलपमेंट होती है, फिर सेल से टिश्यू, टिश्यू से ऑर्गन, फिर एक ह्यूमन बीइंग बनता है। वैसे ही माइंड का भी एस्पेक्ट है, तो पर्सनैलिटी कंटिन्यू डेवलप होती रहती है। अब जो major change including a change in size, proportion, acquisition, new mental, motor and behaviour skill, हर चीज़ में आपके फ़र्क आता है। तो देखिए एक प्रिंसिपल हो गया कंटिन्यूटी, मतलब कंटिन्यूटी में चलता रहता है। फिर आता है आपका principle of a proceeding from general to specific, मतलब जनरल चीज़ें। पहले हम जनरल चीज़ें, जैसे कि पहले क्या होता है बच्चे को क्लास में भी छोटी क्लासेस में जनरल चीज़ें सिखाई जाती हैं, हायर क्लासेस में और डिटेल और डिटेल और डिटेल, ऐसी होती है ना। वैसे ही जो डेवलपमेंट होती है बच्चे की वो कैसे होती है, पहले बच्चा जब रोने लगता है, हाथ पूरे हिलाता है, सब कुछ करता है, उसके बाद रोता है तो सिर्फ फेस आईज ही से पानी निकलेगा। सो जो डेवलपमेंट होती है वो होती है जैसे कि बच्चा पहले पूरी जनरल, जनरल चीज़ें, फिर स्पेसिफिक चीज़ें करने लगेगा। जैसे कि पहले क्या होता है, ए बी सी डी सीखते हैं, ठीक है, जनरल, फिर उसके बाद वर्ड बनाना सीखते हैं, तो ऐसे ही चलता है general to specific. Next principle of a individual difference, जैसे कि बोलते हैं नो वन इज सेम, हर किसी में अपना पोटेंशियल होता है, हर किसी में अपनी पावर होती है। सो डेवलपमेंट जो होती है वो इंडिविजुअल डिफरेंस में मायने रखता है। जैसे कि इवन ट्विन चिल्ड्रन होते हैं वो भी डिफरेंट होते हैं, तो ये अफेक्ट करेगा हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट। जैसे कि बच्चे को जैसी चीज़ें सिखाई जाएँगी, जैसे उसके आसपास होंगी, वो वैसी चीज़ें सीखेगा। और हेरिडिटी, हेरिडिटी भी अफेक्ट पड़ेगा क्योंकि जीन्स पे अफेक्ट करता है। जैसे कि इससे क्वेश्चन आता है रिलेटेड कि जो हेरिडिटी है, जैसे कि पेरेंट्स अगर ऐसे हैं तो बच्चा भी ऐसा ही बनेगा, तो ये हेरिडिटी के बेसिस पे बोला जाता है, पर ज़रूरी नहीं है ऐसा हो, बट होता है, माइंड डेवलपमेंट उस तरीके से होता है। हेरिडिटी हमेशा ही अफेक्ट करती है। तो देखो समझ गए, ये हो गया हेरिडिटी और एनवायरनमेंट के बारे में एक लेक्चर आपका नेक्स्ट होगा, उसमें हर चीज़ बताई जाएगी।
नेक्स्ट आता है principle of a uniform pattern and sequence. एक यूनिफॉर्म पैटर्न यूज होता है, ठीक है, इंडिविजुअल डिफरेंस, मतलब आप पता कर सकते हो जैसे कि पहले छोटी चीज़ें फिर बड़ी चीज़ें ऐसे डेवलप होती हैं। ऐसा नहीं कि बहुत डीप पहले पढ़ लेगा, बेसिक चीज़ें आ नहीं रही। जैसे कि आपने हार्ट का स्ट्रक्चर पढ़ना है तो पहले पता तो होना चाहिए हार्ट होता है, फिर उसके बाद हार्ट पढ़ोगे, हार्ट के अंदर डिटेल में और डिटेल में और डिटेल में पढ़ोगे, ऐसे ही यूनिफॉर्म पैटर्न होता है। Uniformity of a function like a development language of children, ठीक है। Physical development also uniform pattern कि ये चीज़ डेवलप होगी, जैसे कि, अ, फ्रॉम हेड से स्टार्ट होता है, फिर मिल्क टीथ, फिर फास्ट फॉल्स फर्स्ट एंड फिर सिमिलर स्पीसीज एंड यूनिफॉर्मिटी। ऐसा नहीं होता कि किसी में कोई चीज़ डेवलप हो रही है कब, किसी में कोई चीज़ हो रही है। एक यूनिफॉर्म सीक्वेंस में कि इस में ये होगा, पहले एम्ब्रियो बनेगा, फिर उसके बाद हेड की डेवलपमेंट होगी, देन लोअर पोर्शन होगा बॉडी का डेवलप, फिर अदर पार्ट्स की डेवलपमेंट होगी। तो ये स्पेसिफिक नेचर होता है। अब प्रिंसिपल ऑफ डायरेक्शन, किस डायरेक्शन में जो ग्रोथ होती है, ठीक है, हमने पढ़ा यूनिफॉर्म पैटर्न होता है, पर डायरेक्शन क्या होती है, तो देखो each child have a different rate of development, ये तो पढ़ा हमने। Development all human follow similar pattern, तो इसमें दो डायरेक्शन जो मेनली डिस्कस करते हैं वो आती है। इससे क्वेश्चन आया हुआ है बहुत बार, तो important important very very important. तो देखो cephalocaudal sequence and proximo distal distance. Cephalo मतलब सर से पाँव तक की डेवलपमेंट, मतलब अगर पूछा जाए किसमें सिर से पाँव तक की डेवलपमेंट होती है तो याद रखना सिफेलोकॉडल। एंड प्रॉक्सिमल, प्रॉक्सिमल होती है सेंट्रल पार्ट पहले डेवलप होगा फिर बाद में और चीज़ें की डेवलपमेंट होगी। जैसे कि, जैसे कि बच्चों के बेबीज़ के टीथ होते हैं, ठीक है, तो फ्रंट टीथ पहले आते हैं फिर बाद के मतलब सेंटर से डेवलपमेंट हो रही है, तो इस तरीके से आप सोच सकते हो। चलिए नेक्स्ट आता है प्रिंसिपल ऑफ ए इंटीग्रेशन। देखो प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन में आता है वेयर इज अ ट्रू, मतलब इंटीग्रेशन एकीकरण, मतलब इकट्ठे डेवलपमेंट होती है। जैसे कि where is a true development proceed from a general to specific and from a whole to part, ठीक है, पहले ज़्यादा होगी फिर बीच में जाएगा, ठीक है। जैसे रिसर्च करनी हो किसी ने तो पहले तो सोचेगा किस टॉपिक में करो, तो इतने टॉपिक होंगे तो फिर एक टॉपिक पे आएगा, फिर एक टॉपिक से फिर, फिर से वो सोचेगा कि इसके बारे में मैं कितनी डिटेल ले सकूँ, तो पहले होल टू पार्ट ऐसी डिस्कशन होती है। एंड जैसे कि part and movement are combined the later process and learning of a development, इसको बोला जाता है it is a integration of a whole, it's part well of specific general response that make a child develop a satisfactory in various dimension और हिज ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, ये आता है। फिर आता है आपका प्रिंसिपल ऑफ ए इंटररिलेटेड, मतलब इंटररिलेटेड हैं चीज़ें।
The growth and development in a various dimension like a physical, mental, social are interrelated and interdependent. मतलब एक दूसरे से डिपेंड है। जैसे कि आप आज एक चीज़ सीख रहे हो वो दूसरे से, से रिलेटेड होगी, ठीक है। जैसे कि आप कुछ भी देख लो, जैसे ए बी सी डी सीखा तो बाद में वर्ड बनाना सीखेंगे, ठीक है। कोई और चीज़ सीखी, जैसे कि आप किसी से बात करना सीख रहे हो, कोई लैंग्वेज सीख रहे हो, तो वो आपको और जगह भी काम आएगी, जैसे कि स्पीच देने में और हर जगह चीज़ों में काम आएगी। सो, इसमें बोला गया है each area of development depend upon the other and influence the other development. And जैसे कि माना that is why the child have a poor physical development, ठीक है, lead to regress the emotional, social, intellectual development. Physical development में होगी तो वो काम कैसे कर पाएगा? माना बीमार फील कर रहे हो तो आप कैसे चल पाओगे? नहीं चल पाओगे ना, तो आप सीख भी नहीं पाओगे, बीमार होंगे, बैठे नहीं जाएगा पढ़ने। तो सारी एक चीज़ों से रिलेटेड होती हैं। नेक्स्ट आता है आपका principle of a joint product of a heredity and environment. जो प्रिंसिपल है आपका हेरिडिटी एनवायरनमेंट, अभी हमने डिस्कस किया। Child grow and develop in a joint product of heredity environment, ठीक है। सो, जैसे कि अभी बताया हमने कि पिछले जैसे कि पेरेंट्स होते हैं, बोला जाता है वैसे ही बच्चे होंगे, तो ये आता है हेरिडिटी। ये क्या करेगा? डेवलप करेगा पर्सनैलिटी ऑफ द चिल्ड्रन। फिर आता है principle of a total development, मतलब physical development in human being is per time and side by size in different aspect in human personality and develop a social, physical, emotional, mental development. देखो बोला जाता है जो इमोशनली स्ट्रांग होता है वो कोई भी चीज़ सीख सकता है, ठीक है। जो इमोशनली वीक होता है वो चीज़ों को ये लग रहेगा कि ठीक है ये नहीं, वो नहीं, वो नहीं, तो इसलिए इमोशनली स्ट्रांग होना भी इंपॉर्टेंट होता है। तो ऑल दीज एस्पेक्ट, ठीक है, depend on each other and affect the each other. The teacher should take care all aspect of a teacher, मतलब चाइल्ड, मतलब बोला जाता है बच्चे के हर एस्पेक्ट को डेवलप करो, पढ़ने में है, दूसरे में है, हर चीज़ को डेवलप किया जाए। फिर आता है principle of a maturate maturation and learning. It is the process of a growth and development. हमने किया था अभी, हमने जो लास्ट क्लास थी उसमें डिस्कस किया था ग्रोथ, डेवलपमेंट एंड मैचुरेशन। इसमें लर्निंग प्ले करती है इंपॉर्टेंट रोल। जैसे कि जब आप छोटे होते हो तो आप क्या करते हो, आपको चीज़ें समझने में कि ये बुरा है, वो बुरा है, ये टफ है, ये नहीं आ रहा, बट एक एज के बाद आप चीज़ों को खुद समझना स्टार्ट कर देते हो, क्योंकि मैच्योरिटी आ जाती है ना, तो कुछ चीज़ें मैच्योरिटी के साथ ही समझ आती हैं। So for instance of a child keen to learn is something and lacking a maturity and will not be able to learn. जैसे कि जब हम छोटे होते थे तो हम बोलते थे मम्मी पापा गलत बोलते हैं, ये टीचर ऐसा है, वो टीचर ऐसा है। अब जब खुद हम जैसे कि अभी पढ़ रहे हैं, यानी हम टीचिंग के लिए पढ़ रहे हैं, सो अब हमें पता लग रहा है कि टीचर क्या सोच के बच्चों को डांटता है, ये करता है। सो ये चीज़ें मैच्योरिटी के साथ ही आती हैं, तो ये गलत नहीं है, तो हमें हर चीज़ संभाल के करनी चाहिए। You have already learned that maturation is a unfolding character potentially present in an individual, creeping, crawling, walking and come with the maturity. जैसे कि बेसिक से चीज़ें सीखता है करना।
फिर आता है principle of a spiral versus linear development. The child doesn't proceed is straight on the path of a development with the constant steady pace, मतलब एक पेस में नहीं चलेगा। तो जो स्टूडेंट होगा, बच्चा, देखिए अब ये समझिएगा, देखिए ये जो मैंने अभी बताया, जैसे कि यहाँ से स्टार्ट करता है, ठीक है, इंडिविजुअल स्टार्ट टू ग्रो, फिर उसके बाद जैसे कि ये चीज़ें मतलब एक को हमने एरो करके बताया है, तो फर्स्ट जो make a advance in a way, फिर but move back a consolation, फिर फिर से एडवांस में जाएगा। तो इस तरीके से स्पायरल डेवलपमेंट होती है चिल्ड्रन की। फिर नेक्स्ट आता है principle of a significance of a early development, मतलब अर्ली बच्चे को क्या दिया जाएगा, न्यूट्रिशन दी जाएगी, क्या नहीं दिया जाएगा, उसका फ़र्क पड़ता है डेवलपमेंट पे, ठीक है। चाइल्डहुड में जैसे कि बच्चा है उसको क्या उस पर मोर इम्पैक्ट पड़ेगा, बोलते हैं ना अच्छी स्टडी करवाओ, अच्छे से बोलो, अच्छे से सिखाओ बच्चों को, तो बच्चा बचपन में जैसे बोला जाएगा वो वैसे सीख जाता है। So early development is most important. तो ठीक है, अब एक बार हम नज़र देंगे कौन-कौन से हमने किए। Principle of a continuity and pattern, मतलब कंटिन्यूअस सीखना, फिर जनरल टू स्पेसिफिक, मतलब पहले जनरल चीज़ें सीखता है फिर स्पेसिफिक चीज़ें सीखता है। एंड बच्चा इंडिविजुअल डिफरेंस होता है, हर बच्चा डिफरेंट होता है, इवन ट्विंस डिफरेंट होते हैं। यूनिफॉर्म पैटर्न फॉलो करता है, ऐसा नहीं कभी कुछ कभी कुछ, ठीक है। प्रिंसिपल ऑफ ए डायरेक्शन, मतलब डायरेक्शन में मूव करता है, मतलब डेवलपमेंट होती है जो उसकी। प्रिंसिपल ऑफ ए इंटीग्रेशन, एकीकृत करके, मतलब सब चीज़ों को मिला के डेवलपमेंट होती है। फिर आता है प्रिंसिपल ऑफ इंटररिलेटेड, मतलब एक डेवलपमेंट दूसरी डेवलपमेंट से रिलेटेड होती है। Principle of a joint product of heredity and environment, ठीक है, मतलब हेरिडिटी से इफेक्ट करेगा ही और एनवायरनमेंट कैसे दिया जाएगा वो भी इफेक्ट करेगा। Principle of a total development, बच्चे की पूरी डेवलपमेंट होती है। फिर आता है principle of a maturation and learning, ठीक है, बच्चा कुछ चीज़ें मैच्योरिटी पे ही सीख पाएगा, उस जैसे कि कुछ चीज़ें आप समझाते रहो समझाते रहो, एज आने पे खुद सीख जाएगा। प्रिंसिपल ऑफ ए प्रिडिक्टेबल, मतलब डेवलपमेंट क्या है आपको पता है, बच्चे में किस तरीके से डेवलपमेंट हो रही है, पहले बेसिक से, फिर आप अनुमान लगा सकते हो, जैसे कि बोलते हैं ना बच्चा इस एज में चलने लगता है, इस मंथ में चलने लगता है, अगर वो नहीं चल पाए तो माँ बाप सोचते हैं कि कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है, चेक करवाते हैं, तो ये चीज़ें होती हैं। फिर principle of significance of early development, जो बच्चा छोटा होता है उसको क्या प्रोवाइड करवा रहे हो, क्या नहीं प्रोवाइड करवा रहे हो, कैसे न्यूट्रिशन, इमोशन डेवलपमेंट कैसे एनवायरनमेंट में रह रहा है, वो सारे इफेक्ट करेगा। देखिए ये प्रिंसिपल कर लिए, अब हम इससे रिलेटेड करते हैं कुछ क्वेश्चंस, एनालाइज कीजिएगा। देखो क्वेश्चन मैंने इसलिए ऐड किए हैं ताकि देखेंगे कि आपको टॉपिक कितना अंडरस्टैंड हुआ, इसलिए जब भी आप कोई टॉपिक पढ़ते हो तो उसके क्वेश्चन ज़रूर कीजिएगा। देखिए ये आता है which of the following is the principle of a development, कौन सा प्रिंसिपल है डेवलपमेंट का? It is a discontinuous process, all process of a development are not interrelated, interconnected, it does not proceed at the same pace for all, ठीक है, इसमें से कौन सा सही है? डेवलपमेंट ऑलवेज भी लीनियर, हमेशा लीनियर नहीं होती, स्पायरल होती है, ठीक है, डिसकंटिन्यूअस नहीं होती, कंटिन्यूस होती है, डेवलपमेंट ऐसे चला हुआ है। The process of a development are not interrelated, ये रिलेटेड होती है तो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। सो आपका option C is the correct, मतलब it does not proceed at the same pace of all, सबके लिए एक जैसा नहीं होता। Next, development is a never ending process, this idea is associated with, किसने दिया था ये आइडिया? नेवर एसोसिएट, नेवर एंडिंग मतलब कंटिन्यू चली हुई है, यानी option D is the correct. Next आता है principle that proceed from a centre to the periphery is called, ठीक है, तो इसमें दो टाइप्स के आता है, एक आता है सेफेलोकॉडल, ठीक है, और एक प्रॉक्सिमल डिस्टल। इससे दो टाइप से क्वेश्चंस आते हैं। जब सेंटर से जो डेवलपमेंट होती है वो आती है प्रॉक्सिमो डिस्टल, एंड हेड से लेके पाँव तक होती है डेवलपमेंट वो आती है सेफेलोकॉडल डेवलपमेंट। तो ये चीज़ याद रखना। डेवलपमेंट इज डायरेक्शनल मीन, मतलब डायरेक्ट डायमेंशन मीन क्या है डेवलपमेंट का? There is an emerge of a new skill and behaviour, ये है। Development typically proceed from a simple to complex, ये है डायरेक्शन का मतलब सिंपल टू कॉम्प्लेक्स डेवलपमेंट होती है, तो option B is the correct. Next करते हैं, नेक्स्ट आता है which is not a true principle of a development, कौन सा ट्रू प्रिंसिपल नहीं है? तो ये है कंटिन्यूस भी है, इंटररिलेटेड भी है, स्पायरल भी है, और जो नॉट ट्रू है जैसे कि development is reversible in nature, development reversible नहीं होती, वो सीखते ही रहते हैं बच्चे, कंटिन्यू। तो option D is the, देखो option D is the correct हो गया। फिर देखिए स्टूडेंट्स, देखिए यहाँ पे हम बेसिक से हर चीज़ करने वाले हैं। तो देखो, मैं ये गारंटी दे सकती हूँ, अगर आप पूरी सीरीज को कंप्लीट देख लेते हो तो आपके 25 होगा।